मोतिहारी में बाइक चोर को चोरी करना इतना भारी पड़ा कि लोगों ने उसके जम कर कुटाई कर दी दरसल तुरकॉलिया थाने के परशुराम पूर गाउं में बाइक चोरी करते हुए एक चोर को लोगों ने दबोच लिया फिर क्या था? इसकी इतनी कुटाई की गई कि बेचारा गंभीर रूप से घायल हो गया लोगों ने पहले बाईक चोर के दोनों हाथ बांध दिये फिर पोल में बांध कर इसके जम कर कुटाई की गई भीड आरोपी पर तावर तोड हाथ साफ कर रही थी जो आ रहा था वो थपड़ों की बारिस कर रहा था पीट पीट कर जखमी करने के बाद आरोपी चोर को पुलिस के हवाले कर दिया गया बताया जा रहा है कि तिर्कॉलिया थाना इलाके में इन दीनों बाईक चोरी की वर्दात बढ़ गई है जिसको लेकर पुलिस के साथ ही आम लोग भी चौक कने रह रहे हैं रविवार रात पर शुरामपूर के रहने वाले सुनरसा के दर्वाजे पर लगे बाईक को तीन चोर चोरी कर रहे थे इसी बीच गाँवालों की नजर इन चोरों पर पड़ी जिसके बाद ग्राइमूरों ने शोर मचा कर एक चोर को दबोच लिया लेकिन दो चोर भागने में सफल रहे पकड़े गए चोर को ग्राइमूरों ने वहीं बिजली के खंबे से बांद कर पहले खूब पिटाई की फिर 112 पर कॉल कर पुलिस को सौप दिया ग्रतार आरूपी से पुलिस पूशताश कर रही है तुरकोलिया थाना ध्यक्ष अनिल कुमार ने बताया कि 112 की पुलिस एक बाइक चोर को पकड़ कर लाई है जिसने पूशताश में अपना नाम बिट्टू बताया है जो इसी थाने के जयानपूर बहरुपिया गाउं का रहने वाला है उसने बताया कि उसके दो साथी भाग गये हैं पुलिस ने फरार चोरों को जल्द गिरफतार करने का दावा किया है